बचपन की ये कहानी अगर मैंने बचपन में ही सुन ली होती तो शायद कुछ लोग जिनको मैंने खोया उन्हें मैं खोने से बच जाता। खैर, एक बार की बात है, एक लड़के को बहुत ज़्यादा गुस्सा चढ़ता होता है। वो कोशिश तो करता है अपने आप को काबू में रखे, पर उसकी भड़ास दूसरे व्यक्ति पे निकल ही जाती है। तो वो ये समस्या लेके अपने पिताजी के पास जाता है। उसके पिताजी कुछ देर विचारते हैं, फिर उसको एक थैली देते हैं। इस थैली में कुछ तीन इंच लंबी कीलें होती हैं, कुछ पाँच इंच लंबी, और साथ ही में वो उसको एक हथौड़ी भी देते हैं और कहते हैं कि भाई तेरे को जब गुस्सा चढ़े तो अपने आप को काबू में ना रख पाए और तू भड़ास अपनी निकाल दे किसी पे, तो जो हमारे घर के पास लकड़ी की फेंस है ना, इस पे आके तू एक कील ठोक दियो। लड़के को बात थोड़ी अटपटी लगती है, पर कहता है भाई पिताजी का सुझाव मान के देखते हैं। अगले दिन वो उस फेंस में तीस चालीस कीलें ठोक चुका होता है, पर साथ ही साथ अब उसके हाथ भी दर्द कर रहे होते हैं। और उसके अगले दिन जब उसको गुस्सा चढ़ता है तो कई बारी वो अपने आप को इसलिए रोक लेता है कि भाई कौन जाके कील ठोकेगा। तो अगले दिन वो बीस ही कीलें ठोकता है, फिर अगले दिन पंद्रह, और ऐसे करते करते एक दिन ऐसा आता है जब वो फेंस में एक भी कील नहीं ठोकता। अब जब ऐसा किए हुए एक हफ्ता हो जाता है, उसने किसी को गुस्सा नहीं किया होता, कोई कील नहीं ठोकनी पड़ी होती, तो पिताजी के पास जाता है कि आपके सुझाव ने बहुत काम किया। उसके पिताजी कुछ देर उसको देखते हैं, कहते हैं अब तुम जाओ और सारी कीलें निकालो और फिर मेरे पास वापस आओ। लड़के को अजीब लगता है, वो सारी कीलें निकालता है, बड़ी मेहनत लगती है, लेकिन कुछ लंबी कीलें नहीं निकाल पाता। वो पिताजी के पास आता है, वापस पूरी बात बताता है, कहता है बड़ी मेहनत लगी, कीलें निकल गई, पर फिर भी एक निशान रहा और कई कीलें तो निकली भी नहीं। तो फिर उसके पिताजी उसको समझाते हैं कि भाई कील निकालना माफ़ी मांगने के समान है, बड़ी मेहनत लगती है, पर कम से कम आप किसी के मन से टीस निकाल लेते हैं। हाँ, उसकी एक छाप ज़रूर रह जाती है, पर कई लोगों के मन से तो आप वो टीस निकाल भी नहीं पाएंगे। तो गुस्सा करके माफ़ी मांगने से बेहतर है हम किसी को भला बुरा कहने से पहले दस बारी सोचें।